हेलो दोस्तों, Hindi horror stories YouTube channel में आपका स्वागत है और अब वक्त है डरने का। जैसा कि मैंने पहले बताया था कि दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल पर आपको कोई भी झूठी कहानी नहीं मिलेगी, तो आज लेकर आया हूँ ऑनलाइन शॉपिंग की चार खतरनाक सच्ची कहानियाँ जो ज़रूर आपके रोंगटे खड़े कर देंगी। और हाँ, वीडियो को पूरा सुनना ज़रूरी है। ये करीब तीन महीने पहले की बात है। मैं और मेरी रूम पार्टनर एक बड़ा सा सोफ़ा खरीदना चाहते थे। बाहर शॉप्स में तो ऐसा सोफ़ा बहुत ही महंगा था, इसलिए हमने सोचा कि कोई सेकेंड हैंड सोफ़ा ऑनलाइन ढूंढते हैं। हमने कई सारी वेबसाइट्स देखी और फिर एक वेबसाइट पर हमें ऐसा सोफ़ा मिल गया जैसा कि हमको चाहिए था। वो एक ब्लैक लेदर सोफ़ा था जो कि बहुत ही बड़ा था, बिल्कुल वैसा जैसा हमको चाहिए था, और उसकी कंडीशन भी बहुत अच्छी लग रही थी और उसका प्राइस भी कुछ ज़्यादा ही कम था। तो हमने सोचा कि जल्दी से इसको ख़रीद लेते हैं, नहीं तो कोई और उसको ले लेगा। हमने उससे पैसों वैसों की बात करी और उसको बताया कि हम वो सोफ़ा ख़रीदना चाहते हैं, लेकिन ख़रीदने से पहले हम एक बार उसको देखना चाहते हैं। उसने अपना एड्रेस दिया और बोला कि शाम को आकर चेक कर लेना। लेकिन शाम को मेरी रूम पार्टनर की नाइट शिफ्ट थी, इसीलिए मुझे अकेले ही उस एड्रेस पर जाना पड़ा। उसका एड्रेस हमारे घर से काफ़ी दूर था। मैं जब उस जगह पहुंची तो देखा कि वो इलाका तो बिल्कुल सुनसान था और आसपास ज़्यादा घर भी नहीं थे। वो घर ऐसी जगह पर था कि अगर किसी को उस घर के बारे में पता ना हो तो सड़क से निकलते हुए उस घर की तरफ ध्यान भी ना जाए। तो मैं अपनी कार से उतरी और उनके दरवाजे पर जाकर नॉक किया। ये पक्का वो घर नहीं था जो मैंने फ़ोटो में देखा था। मैंने दो बार दरवाज़ा खटखटाया, लेकिन किसी ने दरवाज़ा नहीं खोला। लेकिन जैसे ही मैंने तीसरी बार दरवाज़ा खटखटाया, मुझे अंदर से कोई हल्की सी आवाज़ आती सुनाई दी, मानो कि कोई दबे पांव चल रहा है। तभी दरवाजे की दूसरी तरफ से एक दबी हुई आवाज़ आई, हे, तुम सोफ़ा चेक करने आई हो ना? मैंने कहा हाँ। उसने कहा ठीक है, पीछे से आ जाओ, सोफ़ा वहीं रखा है। उसकी आवाज़ में बहुत जल्दबाजी सी लग रही थी। मुझे थोड़ा अटपटा सा तो लगा, लेकिन मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया। लेकिन जब मैं पीछे पहुंची तो जो मैंने देखा वो मैं पूरी ज़िंदगी भुला नहीं पाऊंगी। मैंने देखा कि चार लंबे लंबे आदमी काले कपड़ों में एक दूसरे के हाथ पकड़े खड़े हुए हैं और उनके सामने एक बड़ा सा सुअर खड़ा था जो कि चेन में बंधा हुआ था। वो देखते ही एक बार के लिए तो मुझे लगा कि मुझे हार्ट अटैक आ जाएगा। तभी उनमें से एक ने बोला, हे, तुम्हारी दोस्त कहाँ है? बस वो सुनते ही मैं वहां से इतनी तेजी से भागी जितनी मैं अपनी ज़िंदगी में कभी नहीं भागी थी। वो लोग शायद उम्मीद नहीं कर रहे थे कि कोई लड़की इतनी तेज़ भी भाग सकती है, लेकिन मैं स्कूल टाइम से ही एथलीट थी और बहुत तेज़ भागती थी। मैं जल्दी से अपनी कार में पहुंची और कार स्टार्ट करके वहां से भाग निकली। कार में पहुंचते ही मैंने उस घर की तरफ दोबारा देखा तो देखा कि किसी ने वो गेट एक झटके से खोला।
उससे आगे मैं नहीं देख पाई क्योंकि मैं वहाँ से भाग निकली थी। लेकिन जिस चीज़ ने मुझे सबसे ज़्यादा परेशान कर दिया था और आज तक परेशान कर रखा है, वो ये है कि मैंने उनको कभी नहीं बताया था कि मेरी रूममेट भी है। ये साल 2012 की बात है। स्कूल से गर्मियों की छुट्टियाँ पड़ी हुई थी। मेरा बर्थडे दिसंबर में आता है, इसीलिए मैं उस टाइम पंद्रह साल का ही था, जबकि मेरे सारे दोस्त सोलह के हो चुके थे। हम सबने फैसला किया था कि इस बार गर्मियों की छुट्टियों में हम कुछ छोटा मोटा काम करेंगे और कुछ पैसा कमाएंगे। मेरे सब दोस्तों को छोटा मोटा काम मिल ही गया था, लेकिन क्योंकि मैं सिर्फ पंद्रह साल का ही था तो मुझे कहीं भी कोई भी काम नहीं मिल रहा था। तो मैंने सोचा चलो इंटरनेट पर ढूंढते हैं, शायद कोई मेरे लायक काम मिल ही जाए। मैं इंटरनेट पर जॉब ढूंढ ही रहा था कि मेरी नज़र एक ऐड पर पड़ी। ऐड में लिखा था कि एक घर में सफाई करने वाले की ज़रूरत है और एक घंटे के दस डॉलर मिलेंगे। उस ऐड में घर की दो फोटो भी दी गई थी, एक बाहर की और एक घर के अंदर की। फोटो में देखने पर तो वो कोई आम सा ही मिडिल क्लास घर लग रहा था, लेकिन उस घर का एड्रेस मेरे घर से काफ़ी दूर था और उसमें ऐड पोस्ट करने वाले का नंबर भी नहीं था, सिर्फ उसकी ईमेल दी हुई थी। तो मैंने जल्दी से ईमेल किया कि मैं पंद्रह साल का हूँ और मैं उनका घर साफ करने के लिए तैयार हूँ, दस डॉलर घंटे के लिए। दस मिनट के अंदर ही मुझे उसका जवाब आ गया। उसने बताया कि उसको ऑफिस भी जाना होता है, इसीलिए उसको जब भी मेरी ज़रूरत होगी वो मुझे बता दिया करेगा। मैंने कहा ओके, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसने मुझसे पूछा कि तुम मेरे घर तक कैसे आओगे? मैंने बताया कि वो तो मुझे देखना पड़ेगा, शायद मैं अपनी साइकिल से आऊँ। लेकिन उसने खुद ही मुझसे पूछ लिया कि अगर मैं चाहूँ तो वो मुझे मेरे घर से कार में पिक कर सकता है और वापस ड्रॉप भी कर दिया करेगा। उसने मुझसे मेरा एड्रेस पूछा। फिर उसने बताया कि उसका ऑफिस मेरे घर के पास ही है, इसीलिए उसको मुझे लाने और छोड़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी। मैंने बिना अपने पेरेंट्स से पूछे उसको हाँ कर दिया। उसने बोला कि वो मंडे को सुबह साढ़े आठ बजे मुझे मेरे घर से पिक करेगा। मंडे सुबह वो मेरे घर के सामने अपनी कार लेकर आया। उसकी एक ब्लैक कलर की पुरानी सी कार थी। मैं उसकी कार में बैठ गया। उसकी बड़ी बड़ी काली दाढ़ी थी और उसने एक बड़ी सी हैट लगा रखी थी। और सच बताऊं तो उसको देखकर लग ही नहीं रहा था कि वो अपने ऑफिस जाने के लिए तैयार हुआ है। उसने अपना नाम जेम्स बताया था। फिर उसने मुझे अपने घर छोड़ा और अपने घर की चाबियां मुझे पकड़ा दी और फिर जल्दी से वहां से निकल गया। जाते जाते उसने मुझसे बस इतना ही बोला कि अच्छे से सफाई कर देना। सच बताऊं तो मुझे बहुत अजीब सा लगा था कि कैसे कोई आदमी एक पंद्रह साल के बच्चे को अपने पूरे घर की चाबियां दे के जा सकता है। यहाँ तक कि उसका घर भी बहुत ज़्यादा गंदा नहीं था, बल्कि साफ ही था। तो मुझे भी कुछ ज़्यादा काम करना नहीं पड़ा। बस मैंने किचन में कुछ बर्तन धोए और कारपेट को वैक्यूम क्लीनर से साफ किया।
उस घर में सिर्फ एक ही दिक्कत थी कि घर में गर्मी बहुत ज़्यादा थी। गर्मियों के दिन तो थे, लेकिन घर के अंदर बाहर से भी ज़्यादा गर्मी थी। यहाँ तक कि घर की सारी खिड़कियाँ भी बंद थी और मैं उसकी परमिशन के बिना एसी नहीं चलाना चाहता था। फिर मैंने वहीं छः घंटे छोटा मोटा काम किया। छः घंटे बाद जब वो आया तो उसने मुझे साठ डॉलर दिए और मुझे मेरे घर वापस छोड़ दिया। बात करने में तो वो बहुत अच्छा और फ्रेंडली लग रहा था। मैं भी बहुत खुश था ये सोचकर कि मुझे इतना आसान सा काम मिल गया है। ये सिलसिला दो हफ्तों तक चला। वो रोज़ सुबह मुझे लेने आता, मैं दिन भर काम करता और शाम को मुझे पैसे देकर छोड़ देता। मेरे मम्मी पापा को भी कोई प्रॉब्लम नहीं थी, आखिर मैं पैसे जो कमा रहा था। फिर एक दिन रात में सोते सोते मेरी आंख खुली क्योंकि मुझे बहुत तेज प्यास लग रही थी। मैं पानी पीने के लिए उठा तो मैंने देखा कि मेरे कमरे की खिड़की के बाहर कोई आदमी खड़ा है और अंदर झांक रहा है। मैं डर के मारे ज़ोर से चिल्लाया तो मेरे मम्मी पापा भागकर मेरे पास आए, लेकिन जब तक वो लोग आए तब तक वो आदमी वहां से भाग चुका था। अगले दिन मैं फिर से जेम्स के घर गया साफ सफाई के लिए। उस दिन तो उसका घर इतना गर्म था कि मानो घर के अंदर आग जल रही हो। मैंने उससे पूछा कि यहाँ तो बहुत ज़्यादा गर्मी है, तो क्या मैं एसी चला सकता हूँ? उसने बताया कि एसी तो ख़राब है। उसने बोला कि अगर तुम्हें गर्मी लगे तो तुम अपने कपड़े उतार कर काम कर सकते हो। मुझे लगा वो मजाक कर रहा था, लेकिन वो सीरियस था। उसकी ये बात सुनकर तो मुझे बहुत अनकंफर्टेबल लग रहा था वहाँ पर। फिर वो अपने घर की चाबी देकर वहाँ से निकल गया। मैंने वैक्यूम क्लीनर से कारपेट साफ किए और बाकी साफ सफाई की और काम करते करते मैं पसीने से बिल्कुल तर हो गया था, तो मुझे अपनी शर्ट उतार कर काम करना पड़ा। बीच बीच में मैं घर के बाहर भी जा रहा था थोड़ी फ्रेश हवा लेने के लिए। हालांकि बाहर भी गर्मी थी, लेकिन बाहर से ज़्यादा गर्मी तो घर के अंदर थी। जैसे तैसे मुश्किल से मैंने छः घंटे पूरे किए। अगले दिन जब वो कार में मुझे अपने साथ ले जा रहा था तो उसने बताया कि आज उसके ऑफिस की छुट्टी है और वो घर पर रहकर मुझे मेरे काम में मेरी हेल्प करेगा। ये सुन के मुझे तो बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। मैं चाहता था कि मैं अकेला ही काम करूं और वो साथ में ना रहे। घर में जब मैं काम कर रहा था तो मैंने नोटिस किया कि मैं जिस भी कमरे में सफाई करने के लिए जा रहा था वो मेरे पीछे पीछे ही वहां आ जा रहा था। कुछ देर बाद काम करते करते मुझे टॉयलेट जाने की ज़रूरत महसूस हुई। नॉर्मली मैं नीचे वाले बाथरूम में ही जाता था, लेकिन मुझे लगा कि अगर मैं ऊपर वाले में जाऊंगा तो वो मेरे पीछे पीछे नहीं आएगा, तो मैं ऊपर वाले बाथरूम में चला गया। बाथरूम में जाकर जो मैंने देखा उसने तो मेरा दिमाग ही हिलाकर रख दिया था। मैंने देखा कि बाथरूम के ऊपर की तरफ एक कैमरा लगा हुआ है जो कि बाहर की तरफ पॉइंट कर रहा था और मुश्किल से ही दिखाई दे रहा था।
मैंने बाथरूम को फिर अच्छे से चेक किया तो देखा कि एक कैमरा और लगा हुआ है नीचे की तरफ। ये देखकर मेरा तो दिमाग चकराने लगा। मैं जल्दी जल्दी से पूरा बाथरूम चेक करने लगा और फिर सिंक के नीचे जो मुझे मिला वो तो सबसे ज़्यादा हिला देने वाला था। मैंने देखा कि सिंक के नीचे एक बड़े से डब्बे के अंदर कुछ वीडियो टेप्स रखे हैं और हर एक टेप पर एक नाम लिखा हुआ था और जो टेप सबसे ऊपर था उस टेप पर मेरा नाम लिखा था। ये देखकर मेरे तो होश उड़ गए। मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि अब मैं क्या करूं। बस मैं किसी तरह अपने घर पहुंचना चाहता था। इतनी देर में वो बाथरूम का दरवाज़ा खटखटाने लगता है, पूछता है कि मैं ठीक तो हूँ और मैं इतनी देर से बाथरूम में क्या कर रहा हूँ। मैं जल्दी से वो टेप उसी बॉक्स में डालकर बाथरूम के बाहर निकल जाता हूँ। बाहर निकलते ही मैंने उसको बोला कि मुझे मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही है और मुझे मेरे घर छोड़ दो। उसने कहा ठीक है, लेकिन उसको भी बाथरूम जाना है और वो भी उसी बाथरूम में चला जाता है कुछ देर के लिए। कार में वापस जाते समय वो कुछ नहीं बोल रहा था। अचानक मैंने नोटिस किया कि वो आज किसी नए रास्ते से ही ले जा रहा है। फिर कुछ ही देर में मैंने नोटिस किया कि वो रास्ता तो मेरे घर का रास्ता था ही नहीं, वो मुझे कहीं और ही ले जा रहा था। हम कहाँ जा रहे हैं? मैंने डरते डरते पूछा। उसने मेरी तरफ देखा और बोला, तुम बाथरूम में क्या कर रहे थे? मैं एकदम से डर गया और हड़बड़ाने लगा। मैंने कोई जवाब नहीं दिया। उसने मुझसे फिर से पूछा, तुम बाथरूम में क्या कर रहे थे? इस बार वो बहुत गुस्से में था। मैं बस रोने ही वाला था कि वो एक रेड लाइट पर कार रोक लेता है। उसकी कार पुरानी थी और उसमें ऑटोमेटिक लॉक नहीं था, इसलिए कार रुकते ही मैं जल्दी से दरवाज़ा खोलकर बाहर भाग गया। मैं वहां से तेजी से भागकर उसकी नज़रों से दूर चला गया था। फिर मैंने एक टेलीफोन से अपनी मम्मी को रोते रोते फ़ोन किया और उनको जल्दी से वहां आने के लिए बोला। मेरी मम्मी जितना जल्दी हो सकती थी वहां पर पहुंच गई और मुझे घर ले गई। घर पहुंचते ही हमने पुलिस को कंप्लेंट की। पुलिस उसके घर पहुंची तो उनको सिंक के नीचे रखे वो सारे टेप्स मिल गए। ज़्यादातर टेप्स में सिर्फ सफाई करते हुए बच्चे ही थे, लेकिन कुछ टेप्स में उससे कहीं ज़्यादा गंदा था। और जो चीज़ सबसे ज़्यादा डरावनी थी वो थी कि उनमें से कई बच्चे खो चुके थे जिनका आज तक कुछ पता नहीं चला था। पुलिस ने उसको तुरंत अरेस्ट कर लिया किडनैपिंग और चाइल्ड पोर्नोग्राफी के केस में। मैं खुशकिस्मत हूं कि मैं उस कार से भाग निकला। पता नहीं वो मुझे कहाँ ले जा रहा था। ये बात तब की है जब मैं 12 साल की थी और मैं अपने लिए कोई बहुत ही सुंदर सा पर्स ढूंढ रही थी क्रिसमस के लिए। दुकानों में जो पर्स थे वो तो बहुत ही ज़्यादा महंगे थे, तो मैंने और मेरी 27 साल की बहन ने सोचा कि इंटरनेट पर ढूंढते हैं, शायद कोई अच्छा सा सेकेंड हैंड पर्स मिल जाए। इंटरनेट पर हमको एक बहुत ही प्यारा सा और सुंदर सा पर्स मिल गया और वो बहुत ही सस्ता भी मिल रहा था। दिखने में तो 200 डॉलर का लग रहा था, लेकिन वो आदमी उसे 10 डॉलर में ही बेच रहा था। इसलिए हमने जल्दी से उसको खरीद लिया और उसकी ऑनलाइन पेमेंट कर दी।
उसमें जो एड्रेस दे रखा था वो हमारे घर के पास का ही था, इसलिए हमने उसको ईमेल करके पूछा कि हमें पर्स लेने कहाँ आना है। हमने उसको बोला कि हम पास के ही मॉल में आ सकते हैं और वो पर्स वहीं लेकर आ जाए, लेकिन उसने बोला कि वो मेरे घर आकर ही मुझे पर्स दे देगा और मुझसे मिल भी लेगा। मुझे कुछ अच्छा नहीं लगा, तो मैंने उसको झूठा झूठा बोल दिया कि मेरा घर बहुत दूर है और वो मेरे घर नहीं आ पाएगा। उसने बोला कोई प्रॉब्लम नहीं है, वो मेरे घर अपनी कार से आ जाएगा, लेकिन मैंने उसको साफ मना कर दिया। आखिर में वो मॉल पर ही मिलने के लिए तैयार हो गया, लेकिन उसने बोला कि वो रात को नौ बजे ही मिल पाएगा क्योंकि उससे पहले उसका ऑफिस होता है। रात के नौ बजे तक अंधेरा तो हो ही जाता है, लेकिन फिर भी मैं तैयार हो गई ये सोचकर कि मेरे घर के पास ही तो है। उसी रात मेरे पेरेंट्स और मेरी बहन को एक पास के ही फैमिली फ्रेंड के यहाँ डिनर पर जाना था। जाना तो मेरे को भी था उनके साथ, लेकिन मैं उस पर्स को लेकर बहुत एक्साइटेड थी। तो मैंने अपनी बहन से बोला कि तुम लोग वहाँ चले जाओ और मैं जाकर पर्स ले लूँगी। लेकिन उसने बोला कि जाते हुए वो मुझको वहाँ तक छोड़ देगी, लेकिन आते समय मुझे अकेले ही आना पड़ेगा। मैंने कहा ठीक है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। हम साढ़े आठ बजे ही घर से निकल गए। फिर मेरी बहन मुझे वहाँ छोड़कर वापस चले गई। मैं वहाँ करीब चार पाँच मिनट ही खड़ी हुई थी कि एक कार आकर वहाँ रुकी। मैं समझ गई थी कि ये वो ही है, इसीलिए मैंने दूर से ही आवाज़ लगाई, पर्स ले आए क्या? वो अपनी कार में से उतरा और बोला कि वो तो गलती से पर्स घर पर ही छोड़ आया है। उसने मुझसे बोला कि मैं उसके साथ उसके घर चलूं तो वो मुझे पर्स दे देगा और फिर वो मुझे वापस यहीं छोड़ देगा। मैंने बोला नहीं, मेरे मम्मी पापा गुस्सा करेंगे। वो फिर से बोला कि अगर तुम मेरे साथ मेरे घर चलोगी तो मैं तुम्हें वो पर्स फ्री में ही दे दूंगा। मैंने साफ मना कर दिया, लेकिन तब तक मैं समझ चुकी थी कि ज़रूर कुछ गड़बड़ है। ये तुम्हारा ही एड्रेस है ना? उसने मुझे मेरा पूरा एड्रेस बताया। वो सुनते ही मानो मेरी सांस मेरे गले में ही अटक गई हो, क्योंकि मैंने उसको अपना एड्रेस बताया ही नहीं था। मैं बहुत डर गई और भागकर अपने घर वापस आ गई। मैं ऐसे पागलों की तरह भागकर वापस आई थी कि मानो मेरे पीछे कोई भूत पड़ा हो। हम बिल्डिंग में रहते थे। मैंने अपने फ्लैट में पहुंचते ही जल्दी से दरवाज़ा बंद कर दिया और सारी खिड़कियां भी बंद कर दी। यहाँ तक कि मैंने सारी खिड़कियों को भी काले कपड़े से ढक दिया था। मैं बहुत ज़्यादा डरी हुई थी और डर के मारे कांप रही थी। तभी मैंने बाहर सीढ़ियों पर भारी कदमों के ऊपर आने की आवाज़ सुनी। उस टाइम तक हमारे फ्लोर पर कोई नहीं जगता था और ना ही हमारे फ्लोर पर कोई भारी आदमी रहता था। मुझे पक्का यकीन था कि ये वही आदमी है। तभी मैंने वो आवाज़ सुनी, हे, तुम्हें वो पर्स नहीं चाहिए क्या? वो नीचे मेरी कार में रखा है, आकर ले लो। मैं डर के मारे मानो बेहोशी होने वाली थी। मैंने दरवाजे के छेद में से देखा कि कोई आदमी अपनी पीठ दरवाजे की तरफ करके खड़ा है। मेरे देखते ही देखते वो पलटा और अपनी उंगली दरवाजे के छेद पर रख दी। तभी मैंने देखा कि डोर नॉब हिल रहा है।
और वो दरवाज़ा खोलने की कोशिश कर रहा था। मैं डर के मारे किचन में जाकर छुप गई। वो दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से लातें मारने लगा और आखिर में उसने दरवाज़ा खोल ही लिया। मुझे पक्का यकीन था कि ये आज मेरी ज़िंदगी का आखिरी दिन है, लेकिन दरवाज़ा तोड़ने का शोर सुनकर हमारा एक पड़ोसी भागकर डंडा लेकर वहाँ आ गया। हमारे पड़ोसी ने उसके सर पर ज़ोर से डंडा मारा और वो वहीं गिर गया। उसके गिरते ही मैं जल्दी से किचन से बाहर भाग निकली। भागते भागते मैंने उसको एक लात मारनी चाहिए, लेकिन उसने मेरी टांग पकड़ ली। लेकिन मैं अपनी टांग छुड़ाकर तेज़ी से सीढ़ियों से नीचे भाग निकली। मैं भागते भागते उस घर में पहुँची जहाँ मेरे मम्मी पापा और मेरी बहन गए हुए थे। उनके पास पहुँचते ही मैं ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। मुझे देखते ही उनको लगा कि शायद मेरा रेप हो गया है, लेकिन मैंने उनको बताया कि कोई आदमी हमारे घर में घुस गया है और वो मेरा पीछा कर रहा है और वो मुझे जान से मारना चाहता है। मेरे पेरेंट्स ने जल्दी से पुलिस को फ़ोन किया और हम लोग वहाँ पहुँचे। बाद में पता चला कि वो आदमी एक सीरियल रेपिस्ट था। हम लोगों ने कुछ ही दिनों में वो घर खाली कर दिया। ये बात आज से दस साल पहले की है। तब मैं बीस साल का था और मेरे पास मेरे दादाजी की छोड़ी हुई एक पुरानी कार थी। मैं उसी को चलाया करता था। सच बताऊँ तो मुझे वो कार चलाने में बहुत शर्म महसूस होती थी अपने दोस्तों के सामने, और मैं कोई नई स्टाइलिश कार खरीदना चाहता था जिससे कि मैं अपने दोस्तों के साथ मस्ती कर सकूँ। हमारी एक शॉप हुआ करती थी और मैं अच्छा पैसा भी कमा रहा था। मैं एक एसयूवी खरीदना चाहता था, लेकिन जैसी कार मैं खरीदना चाहता था वो बहुत महँगी थी और उतना पैसा जोड़ने के लिए मुझे कई साल लग जाते। इसीलिए मैंने सोचा कि इस बीच एक सेकेंड हैंड अच्छी सी कार खरीद लेता हूँ। तो मैंने ऑनलाइन शॉपिंग साइट्स पर सेकेंड हैंड कार्स ढूंढना शुरू किया और करीब एक हफ्ते में ही मुझे एक ऐसी कार मिल गई जिसको देखकर मुझे यकीन ही नहीं हुआ। वो एक 2003 मॉडल ब्लू कन्वर्टेबल मस्टैंग थी जो कि सिर्फ बत्तीस हज़ार किलोमीटर ही चली थी और ना कभी उसका कोई एक्सीडेंट हुआ था। और सबसे अच्छी बात थी कि वो सिर्फ सोलह हज़ार डॉलर्स में ही मिल रही थी। एक बार के लिए तो मुझे यकीन ही नहीं हुआ कि इतनी अच्छी कार इतने सस्ते में मिल रही है। मैंने देखा कि वो ऐड सिर्फ चार मिनट पहले ही पोस्ट करी गई थी और मुझे पता था कि मुझे जल्दी से वो डील पूरी करनी है, नहीं तो कोई और उसे ख़रीद लेगा। उस ऐड में जो नंबर दिया गया था, मैंने उस नंबर पर कॉल किया, लेकिन किसी ने फ़ोन नहीं उठाया। मैंने दोबारा कॉल किया और इस बार चौथी घंटी पर एक आदमी ने फ़ोन उठाया। मैंने उसको बताया कि मैं वो कार ख़रीदना चाहता हूँ, तो वो मजाक में हंसने लगा। उसने बताया कि ये ऐड तो उसने सिर्फ चार मिनट पहले ही पोस्ट करी थी और इतनी जल्दी उसको ख़रीदने की कॉल भी आ गई। बातों से तो वो बिल्कुल नॉर्मल ही लग रहा था, या यूँ कहूँ कि कुछ ज़्यादा ही फ्रेंडली लग रहा था। उसने मुझे अपना एड्रेस दिया। मैंने उसको बोला कि मैं शाम को छः बजे आपके यहाँ पहुँच जाऊँगा कार खरीदने के लिए।
फ़ोन रखने के बाद मैं यही सोच रहा था कि ये आदमी तो बिल्कुल नॉर्मल ही लग रहा था और मैं बहुत खुश था कि मुझे इतनी अच्छी डील मिल गई है। वो एड्रेस मेरे घर से करीब एक घंटा दूर था। मैंने अपनी कार के जीपीएस में उस एड्रेस को सेट किया और निकल गया। जब वहाँ पहुँचा तो देखा कि वो तो बहुत ही सुनसान सा इलाका है। जीपीएस में दिखा रहा था कि उस एड्रेस पर पहुँचने के लिए सिर्फ दो मिनट बचे हैं, लेकिन मुझे तो आसपास कोई घर दिखाई नहीं दे रहा था। दो मिनट बाद जीपीएस ने बताया कि मैं उस एड्रेस पर पहुँच गया हूँ, लेकिन मैं बहुत कंफ्यूज था क्योंकि मुझे तो वहाँ कोई घर दिखाई नहीं दे रहा था। मैंने कार साइड में लगा ली और अंदर बैठे बैठे ही चारों तरफ देखा कि कोई आसपास घर है क्या। ध्यान से देखने पर दिखाई पड़ा कि पेड़ों के पीछे एक पुराना खंडर जैसा घर है। मुझे घर के आसपास कोई मस्टैंग खड़ी दिखाई नहीं दी। मुझे पता नहीं क्यों लग रहा था कि ज़रूर कुछ गड़बड़ है, इसीलिए मैं अपनी कार से बाहर भी नहीं निकला और करीब दस मिनट तक कार के अंदर ही बैठा रहा। लेकिन मैं इतनी अच्छी डील खोना नहीं चाहता था, मैं बस किसी तरह उस कार को खरीदना चाहता था। तो मैं अपनी कार से उतरकर घर के मेन गेट पर जाता हूँ। जब मैं वहाँ जा ही रहा था तो मुझे ऐसा लग रहा था कि खिड़की के पर्दे के पीछे से कोई छुप छुप कर मुझे देख रहा है, लेकिन मेरे दिमाग में तो सिर्फ मस्टैंग ही घूम रही थी। मैंने दरवाजे की घंटी बजाई तो एक आदमी जिसकी उम्र पचास के करीब रही होगी वो बाहर निकल कर आया। मैंने उससे पूछा कि कार कहाँ है, मैं उसको देखना चाहता हूँ। उसने बताया कि कार गैराज में खड़ी है। उसने मुझसे बोला कि मैं उसके पीछे पीछे आ जाऊँ और वो मुझे गैराज की तरफ ले जाएगा। मुझे लगा गैराज बाहर की तरफ होगी, लेकिन वो मुझे घर के अंदर की तरफ ही ले जा रहा था। मैंने ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, मुझे लगा शायद गैराज का रास्ता अंदर से भी होगा। मेरे अंदर आने पर उसने दरवाज़ा बंद कर दिया, जबकि ऐसी कोई ज़रूरत नहीं थी क्योंकि मैं वो दरवाज़ा खुद ही बंद कर देने वाला था। मैं अंदर से उसके घर को देख रहा था। घर के अंदर ज़्यादा फर्नीचर नहीं था, सिर्फ एक दो कुर्सियां ही रखी थी और एक अजीब सी गंदी सी स्मेल आ रही थी पूरे घर में से। फिर वो मुझे नीचे बेसमेंट की तरफ ले जाने लगा। उसने बोला कि गैरेज नीचे ही है। जब हम बेसमेंट की तरफ जा रहे थे तो मुझे वहां से कोई शोर आता सुनाई दिया। उसने बताया कि वो उसका दोस्त है और वो कार में कुछ साफ सफाई कर रहा है। तभी मुझे ऊपर की तरफ से भी कोई आवाज़ सुनाई दी, मानो कि कोई चल रहा हो। उसने बोला कि वो ज़रूर उसकी वाइफ होगी। वो हर बात को मुझे एक्सप्लेन कर रहा था, जो कि मुझे बहुत ही अजीब लगा, क्योंकि अगर वो मुझे कुछ नहीं बताता तो मेरा इन आवाज़ों की तरफ ध्यान ही नहीं जाता। आखिर में उसने नीचे बेसमेंट का दरवाज़ा खोला। वहाँ कोई कार नहीं थी। मैंने उस आदमी की तरफ देखा, वो आदमी भी मेरी तरफ देख रहा था। मैं समझ गया कि अब मुझे यहाँ से निकलना होगा। मैं बिना कुछ बोले पलटकर मेन गेट की तरफ जाने लगता हूँ, लेकिन वहाँ पर कोई आदमी पहले से ही दरवाज़ा ब्लॉक करके खड़ा था। मैं बहुत ज़्यादा डर गया। मैंने उनसे बोला कि तुम मेरे सारे पैसे ले लो, बस मुझे यहाँ से जाने दो। फिर वो पहले वाला आदमी वहाँ आ जाता है। उसके हाथ में एक बड़ी सी कुल्हाड़ी थी।
बस वो देखकर मैं पीछे की तरफ तेजी से भागता हूँ और thank God पीछे एक गेट होता है। मैं वो गेट खोलकर भाग निकलता हूँ। मैं भागता हुआ पीछे से होते हुए अपनी कार तक पहुंचता हूँ और जल्दी से कार स्टार्ट करके वहां से भाग निकलता हूँ। मैंने पीछे मुड़कर देखा, लेकिन मेरे पीछे कोई नहीं था। कार चलाते हुए मैंने फिर से एक बार पीछे मुड़कर देखा तो वो दोनों आदमी वहां दरवाजे पर खड़े मुझे जाते हुए देख रहे थे। मैंने कार में से ही पुलिस को फ़ोन किया और उनको सारी बात बताई। मैंने अपनी कार को आगे एक भीड़ भाड़ वाली जगह पर रोक लिया और जब पुलिस को वहां जाते देखा तो मैं भी उनके पीछे पीछे वहां चला गया। वो दोनों आदमी और उनके साथ और जो भी कोई उस घर में था वो सब वहां से भाग चुके थे। पुलिस ने बताया कि ये घर तो कई सालों से खाली है और यहाँ कोई नहीं रहता है। मैं डरा सहमा हुआ वापस अपने घर चला जाता हूँ। मुझे बहुत गुस्सा आ रहा था, लेकिन फिर भी इस बात का सुकून था कि कम से कम मेरी जान तो बच गई। उसी रात मेरे फ़ोन पर रात के करीब दो बजे एक अननोन नंबर से कॉल आई। मैंने कॉल पिक नहीं करी। कॉल कटने के करीब दस सेकंड बाद एक एसएमएस आया, अपनी खिड़की के बाहर देखो। मेरे बेडरूम की खिड़की पर पर्दा लगा हुआ था और सच बताऊं तो मेरी हिम्मत ही नहीं हो रही थी कि मैं पर्दा हटाकर बाहर देखूं। मैंने जल्दी से पुलिस को फ़ोन किया। पुलिस तीन मिनट में ही वहां पहुंच गई। पुलिस ने मेरे घर के चारों तरफ अच्छे से चेक किया तो उन्हें वो आदमी मिल गया। वो मेरे घर के पीछे झाड़ियों में छुपा हुआ था। उसका नाम टोनी था और ये वो वही आदमी था जो मुझे उस घर में मिला था। दोस्तों, आपको ये कहानियाँ कैसी लगी? अगर आपको ये कहानियाँ सुनकर मज़ा आया तो वीडियो को लाइक और कमेंट ज़रूर करें और सबसे ज़रूरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्लीज़ अपने दोस्तों को भी चैनल सब्सक्राइब करने के लिए बोलें। अभी मेरे चैनल में सिर्फ 20 सब्सक्राइबर्स ही हुए हैं, तो प्लीज़ चैनल को ग्रो करने में हेल्प करें। अभी बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस लाइंड अप हैं जो कि मैं बहुत जल्द आपके सामने लेकर आऊँगा। तब तक गुड बाय।